नमस्कार दोस्तों सुआगत है आपका वैदिक नौलेच चैनल में आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गनेश चतुरती की पूजा में कौन सी चीजे आपको अवश्य शामिल करनी चाहिए वीडियो को आखिर तक देखिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए बल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारी चैनल की नए-नए अपडेट्स मिलते रहें इंस्टरग्राम पीज को भी फॉलो करें तो चलिए शुरू करते हैं इस साल 19 सितंबर को भादरपद महा की चतुर्थी तिथी पढ़ रही है चतुर्थी तिथी भगवान गनेश को समर्पित है वैसे तो हर महा में दो चतुर्थी तिथी पढ़ती है एक शुक्लपक्ष में और एक कृष्णपक्ष में लेकिन भादरपद महा के शुक्लपक्ष की चतुर्थी तिथी को बेहती खास माना जाता है मान्यता है कि इस दिन भगवान गनेश का जन्म हुआ था गनेश जन्मोटसव के रूप में ये पर्व बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है इस दिन से दस दिन तक चलने वाले गनेश उटसव के शुरुवात होती है चतुर्थी तिथी पर भगवान गनेश की पूजा करना बहुत ही शुब माना जाता है इस दिन भगवान गनेश की पूजा करने से ज्ञान और आईश्वरे की प्राप्ती होती है इसके अलावा गनेश जी की कुछ प्रिय चीज़े हैं जिने पूजा में जरूर शामिल करना चाहिए चलिए जानते हैं कि कौन सी हैवे चीज़े मोदक और लड़ू गौरी पुत्रश्री गनेश को मोदक और लड़ू बेहत प्रिय है लड़ू और मोदक के बिना गनपती बपा की पूजा अधूरी मानी जाती है ऐसे में गनेश चतुर्ती के दिन गनेश जी को मोदक और लड़ू का भोग जरूर लगाए दूर्वा घास दूर्वा घास गनेश जी को बेहत प्रिय है इसलिए भगवाण गनेश की पूजा में दूर्वा घास को जरूर शामिल करें इससे गनपती बपा प्रसंद रहेंगे और आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करेंगे लाल फूल लाल फूल भी गनेश जी को बेहद प्रिय है इसके बिना बप्पा की पूजा अधूरी मानी जाती है ऐसे में गनेश चतुरती पर श्री बप्पा को लाल फूला जरूर चड़ाए सिंदूर का तिलक गनेश जी को सिंदूर बेहद पसंद है इसके बिना विग्न हर्ता गनेश की पूजा अधुरी माने जाती है इसलिए गनेश चतुर्ती पर भगवान गनेश को सिंदूर का तिलक जरूर लगाए केला गनेश चतुर्ती पर भगवान गनेश को केले का भोग जरूर लगाए हाला कि एक बात का ध्यान जरूर रखे कि एक केला चढ़ाने के बजाए इसे जोडे में चढ़ाएं दोस्तो ये थी जानकारी कि गनेश पूजा में आपको कौन सी चीज़े शामिल करनी चाहिए वीडियो की जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंड्स के साथ शेर करें कमेंट करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद